नमस्कार आप देख रहे हैं SKP Live News धार की जनसुनवाई में आवेदकों ने कलेक्टर के नाम अधिकारियों को अपने आवेदन सोपे आपको बता दे कि आवेदक इस उम्मीद में आते हैं कि जनसुनवाई में आवेदन देने पर उनकी समस्या का हाल होगा हाला कि आपको बता दे कि धार कलेक्टर प्रियंक मिश्रा के जनसुनवाई में नहीं होने से कुछ आवेदक निराश भी नजार आए लेकिन CEO जीरा पंचयत मीना की द्वारा अन्य आला अधिकारियों के द्वारा जनसुनवाई में आवेदकों की समस्याओ को सुना गया जनसुनवाई में आवेदक प्रताप कीता जगनात निवासी जलोख्या ने जनसुनवाई में आवेदन दिया कि आदीम जाती सेवा सकारी समीती बलेडी में वह खातादारक के बलेडी में खातादारक प्रताप सिंग सहित अन्य लोगों के नाम से फरजी परमीड बना कर ब जब खाताधरक बैंक पहुचा तो उसे इस बात की जानकरी लगी, बैंक से जानकरी लेने के बाद जब खाताधरक सोसाइटी पहुचा तो सोसाइटी पर स्टाफ ने रुपे देने की बात कही, अब स्टाफ का सदस से रुपे देने में आनिकानी कर रहा है, आवेदक के स्ताफ की सदस्य पर कारवाई का रूपे दिलवाने की मांग की गई है देखें खबर इसके पिलाई नियूस बर मैं जानते हैं तो नियूस निकल गई यह से पैसे निकले यहां से पैसे शाली से जार बताए आए अच्छा जोगों के निकले यहां दूसरे दिनी आया हूं तो विको शिकायत की क्या हूँ शिकायत की क्या बोले साहब साहब वो ले कि यह पैसे निकल गई यह पैसे निकल गई तो यह दूबाभ आया नहीं फिर गर पे नहींा कि अचाते हो वो क्या चाते हो रहाए पाइसे को बरें में हो के में बरूंगा कि बड़े हो नो करता नहें नो कि पहर देंगे बोला दो blow झाल झाल